Hello everyone, welcome back to Hindi class. पहले वाली क्लासेस में हमने चंद्रबिंदु तक मात्राएँ सीखी थी ना? आज हम न्यू मात्रा सीखेंगे। री की मात्रा, री से ऋषि। और ये मात्रा हमेशा कहाँ लगती है? व्यंजनों पर। ओके, अब हम व्यंजनों के नीचे री की मात्रा लगाकर प्रैक्टिस करते हैं। Okay, now first we will mention date. Okay, री की मात्रा, री से ऋषि, और ये है री की मात्रा का साइन। ये कैसा होता है? जैसे हम अल्फाबेट में सी फॉर कैट लिखते हैं ना, वैसे ही इसका साइन होता है हाफ सर्कल। ओके, और इसको हम हमें कहाँ लगाते हैं? इसको हम हमेशा व्यंजन के नीचे लगाते हैं। किसी भी व्यंजन की जो स्टैंडिंग लाइन होती है ना, हम उस पे री की मात्रा लगाते हैं। ओके, और इसका साउंड क्या होता है? री, री। ये किसी भी व्यंजन के साथ जुड़ता है तो उसमें उसका साउंड भी ऐड हो जाता है। ओके, तो अब हम इन सब व्यंजनों के साथ री की मात्रा लगाकर प्रैक्टिस करते हैं। लुक, ये कौन सा व्यंजन है? क। तो क में री की मात्रा कहाँ लगेगी? ये जो क की स्टैंडिंग लाइन है ना, इसके नीचे हाफ सर्कल। तो क में री की मात्रा लगी तो क्या बनाए? क्री, क्री। ऐसे ही ये क्या है? ख। तो ख में कहाँ लगेगी? यहाँ पे। और ख में री की मात्रा लगी तो ख्री, ख्री। ऐसे ही ग, ग में री की मात्रा लगी तो ग्री। और ये क्या है? च। और च में री की मात्रा लगी तो क्या बनेगा ये? श्री। त, त में लगी तो त्रि। व, व में लगी तो व्री। अब ये क्या है? स। स में भी री की मात्रा कहाँ लगेगी? स्टैंडिंग लाइन के नीचे। ओके, तो इसमें स में री की मात्रा लगाएँगे तो क्या बन जाएगा ये? श्री। ऐसे ही ये क्या है? म। और म में री की मात्रा लगी तो क्या बन जाएगा ये? मृ, मृ। ये क्या है? न। और न में भी कहाँ लगेगी? न की स्टैंडिंग लाइन के नीचे। तो न में लगी तो क्या बन जाएगा ये? नृ, नृ। ओके, और ये क्या है?
र व्यंजन। तो र व्यंजन के साथ हम कभी भी री की मात्रा नहीं लगाते। ओके, इस वर्ण में कभी भी री की मात्रा का यूज़ नहीं होगा। ठीक है, अब आप भी ऐसे ही अपने घर पर क से और ग तक के सभी व्यंजनों पर री की मात्रा लगाकर और उसकी प्रैक्टिस करिए। Okay, bye.